नमस्कार दोस्तों, Israel Palestine और जो gaza स्ट्रिप है वहां पर जिस तरह की चीजें हुई हैं पिछले तीन चार दिनों में, एक प्रकार से आप कह सकते हो कि फुल स्केल वॉर हो चुका है। यहां पर इसी को देखते हुए जो United Nations है उन्होंने भी वार्निंग दे दी है। आपको बहुत सारे आर्टिकल्स मिल जाएंगे, आप देख सकते हैं Israel Palestine escalating towards full scale war UN officials. इसी प्रकार से फ्रांस 24 का आर्टिकल आप देख सकते हो। हमारे यहां पर भी आपको देखने को मिलेंगे Israel Palestinian clashes trigger fears of full scale war. तो इसके बारे में तो हम जानेंगे कि एग्जैक्टली चल क्या रहा है, लेकिन इस वीडियो के अंदर मैं आपको बहुत कुछ इंपॉर्टेंट चीजें बताने वाला हूं। यूएन और जो Palestine का मुद्दा है उससे रिलेटेड क्या-क्या चीजें हुई हैं, 1948 में पार्टीशन को लेकर क्या हुआ था, काफी कुछ आपको जानने को मिलेगा इस वीडियो के अंदर। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और जैसा कि आपको पता है यूपीएससी के एग्जाम्स आ रहे हैं, अगर आप अपनी प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप हमारे कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आपको हर एक चीज एक जगह उपलब्ध करा दिया जाता है। देखिए, इसकी शुरुआत करें हम उसके पहले चाहते हैं कि एक, एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है जो कि I am sure आप सबको पता होना चाहिए। How did the Arab community respond to the UN partition plan? देखिए 1948 में एक यूएन के द्वारा पार्टीशन प्लान लाया गया था, ठीक है। इसके बारे में मैं आपको वीडियो में बताऊंगा और इसका राइट आंसर भी आपको वीडियो के दौरान ही मिल जाएगा। यहां पर बता सकते हैं कि किस प्रकार से जो अरब कम्युनिटी है, जो मुस्लिम मेजॉरिटी कंट्रीज है वहां पर पूरे मिडिल ईस्ट में और नॉर्थ अफ्रीका, जो अरब देश हैं, उनके द्वारा किस तरह का रिएक्शन आया था यूएन पार्टीशन प्लान को लेकर। चार ऑप्शन है, राइट आंसर मैं आपको वीडियो के एंड में दे दूंगा। चलिए देखते हैं, यहां पर जो हम कह रहे हैं ना कि यूएन के द्वारा बोला गया है फुल स्केल वॉर हो गया है, तो ऐसा क्यों, क्यों बोला जा रहा है, क्या कारण है जिसकी वजह से यूएन के इस तरह के बयान आ रहे हैं। देखिए यहां पर आप देखोगे तो पिछले तीन चार दिनों से बहुत सारी मौतें आपको देखने को मिलेगी gaza स्ट्रिप्स के अंदर। यहां पर कई सारे जो मिसाइल्स हैं वो फायर किए जा रहे हैं Israel के द्वारा। उधर जो हमास है मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन, वो भी यहां पर Israel के अंदर बहुत सारे मिसाइल्स दाग रहा है। इसको देखते हुए पैंतीस, एटलीस्ट पैंतीस लोगों की gaza स्ट्रिप में मौतें हुई हैं। Israel के अंदर पांच से छह लोगों की एटलीस्ट मौतें हुई हैं बताया जा रहा है। और कई वर्षों के बाद आप कह सकते हो इतना बड़ा इंटेंसिव फाइट देखने को मिला है gaza के अंदर। तो आपको इस तरह की कई तस्वीरें देखने को मिलेगी कि जो मल्टी स्टोरी बिल्डिंग थी कई सारे, दो तीन, यहां पर इसको ध्वस्त कर दिया गया है मिसाइल्स के माध्यम से। Israel का यहां पर बयान आया है कि उन्होंने रिटेलिएशन में यहां पर बहुत सारे जो, अ, अ, हमास के इंटेलिजेंस हैं, यहां पर जो लीडर्स हैं उनके, उनको यहां पर किल किया है वेडनेसडे को। और इसके अलावा बताया जा रहा है कि जो हमास के ऑफिसेज हो गए, जो rocket लॉन्च साइट हैं जहां पर gaza स्ट्रिप से वो लॉन्च करते हैं, उनको यहां पर एक तरह से, अ, डिस्ट्रॉय करने की कोशिश की है। तो एक तरह आप कह सकते हो कि 2014 में gaza वॉर हुआ था, उसके बाद से अभी तक का सबसे बड़ा वॉर आपको इस समय देखने को मिल रहा है। और इसकी वजह से जो इंटरनेशनल कंसर्न है वो बढ़ता जा रहा है। यूएस हो गया, कई सारे कम्युनिटीज यहां पर रिक्वेस्ट कर रहे हैं, लेकिन एज सच कोई बड़ा असर देखने को नहीं मिल रहा है, कोई भी बैकआउट करने के लिए तैयार नहीं है। इसका कारण क्या हुआ है यहां पर अब आप देखोगे तो Israel के अंदर जो लोग रह रहे हैं, gaza के अंदर जो लोग रह रहे हैं, वो लोग अपने सेफ्टी के लिए भाग रहे हैं। वेडनेसडे मॉर्निंग को बताया जा रहा था कि जो gaza है वहां पर जो लोग रह रहे थे उनके घर शेक कर रहे थे, आकाश में एक तरह का लाइटनिंग जैसा माहौल हो गया था, मतलब इतना ज्यादा मिसाइल्स दागे जा रहे थे कि लाइटनिंग जैसा माहौल हो गया था। और जो israel है वहां पर भी आप देखोगे तो लोग अपने घरों को छोड़कर कहीं ना कहीं छुपने की कोशिश कर रहे थे, या फिर घर के अंदर भी आप देखोगे तो वहां पर उनके बॉम्ब शेल्टर बनाए जाते हैं। आप देख सकते हो कि ये बेसिकली डिप्लोमेट है माया कदोश, उनके द्वारा ट्वीट किया गया था कल कि यहां पर हम जो बॉम्ब शेल्टर है उसके अंदर अब छुपकर यहां पर अपनी रात बिताने की कोशिश कर रहे हैं। इसके अलावा आपको यह भी पता होगा कि रिसेंटली israel के अंदर एक जगह है जिसका नाम है लॉर्ड, ये आप देख सकते हो, ये israel है आपका, सदर्न israel है, ये आपका gaza स्ट्रिप, और जैसा कि आपको पता होगा वेस्ट बैंक है ये, जहां पर पैलेस्टीनियन पॉपुलेशन रहती है, उनका उनका जगह है। ऑल्दो आपको ये भी पता होना चाहिए कि United Nations के अंदर उनको अभी किसी कंट्री का दर्जा नहीं दिया गया है, ठीक है। तो यहां पर क्या है कि जो israel की कैपिटल है, वैसे तो ज्यादातर देश जो है तेल अवीव कहते हैं, लेकिन israel के अकॉर्डिंगली इट इज jerusalem, और डोनाल्ड ट्रंप ने भी इसको शिफ्ट कर दिया था, कहा कि ठीक है jerusalem कैपिटल हम मानेंगे जब डोनाल्ड ट्रंप थे। इसके अलावा यहां पर तेल अवीव के जस्ट पास में ये शहर है लॉर्ड, ठीक है। अब अब क्या होता है israel के अंदर यूजुअली हमारा थॉट जाता है कि वहां पर सिर्फ जूइश पॉपुलेशन रहती होगी, नहीं, जूइश पॉपुलेशन सिर्फ नहीं रहती है। वहां का अगर आप पॉपुलेशन पूरा डेंसिटी देखोगे तो एथनिक ग्रुप आपको 74-75% जूइश पॉपुलेशन मिलेगी। इसके अलावा जो जो मुस्लिम पॉपुलेशन, अरब पॉपुलेशन एक तरह से आप कह सकते हो, वो भी आपको 20 से 21% मिलेगी, और बाकी के क्रिश्चियनिटी हो गए, अदर रिलीजन के भी देखने को मिलते हैं। तो क्या है कि ये वाला जो जगह है ना लॉर्ड, मैंने आपको बताया, वहां पर जो जो आपके israeli अरब्स रहते हैं, ठीक है, मतलब है israeli लेकिन अरब उससे बिलोंग करते हैं, उनके द्वारा बहुत बड़ा प्रोटेस्ट किया गया था, काफी ज्यादा रॉयट हो गया उस पर्टिकुलर जगह के अंदर, जिसकी वजह से यहां पर कर्फ्यू वगैरह लगाने की बात कही गई और एक तरह से इमरजेंसी इंपोज कर दिया गया, ऐसा बताया जा रहा है। वहां के जो मेयर हैं, उस सिटी के मेयर हैं, उनके द्वारा बयान आया है कि पूरे israel को पता चलना चाहिए कि ये जो जगह है लॉर्ड, वहां पर कंप्लीट लॉस ऑफ कंट्रोल हो गया है, एक सिविल वॉर हो गया है वहां पर लॉर्ड के अंदर। तो इस तरह का अलग-अलग जगह आपको अलग-अलग सिचुएशंस देखने को मिलेगा। तो ओवरऑल अगर मैं आपको सम अप करूं कि अभी तक क्या हुआ है, तो तो यहां पर 1500 से ज्यादा rocket जो हैं, ऐसा मानना है israel का कि palestinians ने जो है वो हम पर दागे हैं। और israel का कहना है कि फिर हमने इसके रिटेलिएशन में हंड्रेड्स ऑफ और ज्यादा स्ट्राइक्स किए हैं gaza पट्टी के अंदर, और वहां पे जो 3 टावर ब्लॉक्स हो गए, बिल्डिंग्स हो गए, हमास के ऑफिशियल्स हो गए, उन सबको यहां पर किल करने की कोशिश की है। टोटल बताया जा रहा है कि palestine, palestinians अगर आप देखोगे स्पेशली gaza स्ट्रिप के अंदर 53 लोगों की जानें चली गई हैं, और जिसमें 14 पैलेस्टीनियन चिल्ड्रन भी हैं, ठीक है, और 6 इजरायलीज की मौत हुई है अभी तक बताया जा रहा है। मंडे से मैं आपको यह आंकड़ा बता रहा हूं। तो ओवरऑल आई होप कि आपको सिचुएशन समझ में आ गई होगी कि इस समय क्या माहौल है। इसको आप फुल स्केल वॉर से कम नहीं कह सकते। और इसी की वजह से अगर आप देखोगे तो United Nations के द्वारा क्या होता है, समय समय पर जहां पर जरूरत पड़ती है एक स्पेशल एनवॉयज भेजे जाते हैं। तो वहां पर क्या है कि मिडिल ईस्ट में पीस एनवॉय हैं। पीस एनवॉय क्या होता है कि एक तरह से कोऑर्डिनेट करने की कोशिश करते हैं। सपोज सपोज मैं कहता हूं भारत और पाकिस्तान के बीच में कोई बातचीत नहीं हो रही है तो कोई पीस एनवाई होगा जो यहां पर बातचीत करवाने की कोशिश करेगा। तो कुछ उसी प्रकार से यहां पर United Nation Middle East peace envoy जो है टॉर वेंसलैंड, उनके द्वारा यहां पर अब ट्वीट किया गया कल ही कि stop the fire immediately, we are escalating towards a full scale war. तो एक तरह से यूएन ऑफिशियल का यहां पर बयान आया है, leaders on all sides have to take responsibility, और उनके द्वारा बोला गया है कि ये जो कॉस्ट ऑफ वॉर है ये बहुत ज्यादा डिवास्टेटिंग है, स्पेशली gaza के अंदर। और यहां पर जो लोग इंपैक्ट हो रहे हैं ना, वो gaza मिलिटेंट जो हमास है वो उससे ज्यादा जो ऑर्डिनरी पीपल हैं उनको यहां पर तकलीफ हो रही है, उनकी जानें जा रही हैं। इसको लेकर यहां पर उनका बयान आया है और इसीलिए उन्होंने कहा है कि हम चाहते हैं कि यहां पर सभी जो साइड्स हैं वो थोड़ा रिस्ट्रेन करें और इस वायलेंस को तुरंत रोका जाए। ऐसा नहीं है कि सिर्फ यहां पर स्पेशल एनवॉय का ही बयान है, यहां पर आप देखोगे तो जस्ट दो दिन पहले United nation secretary general जो हैं एंटोनियो गुटेरेस, उनके द्वारा भी यहां पर बयान आया था और उन्होंने एक, अपने स्पोक्स पर्सन के माध्यम से काफी ज्यादा डीप कंसर्न जताया और ये कहा कि अगेन यहां पर सभी को मैक्सिमम रिस्ट्रेन करना चाहिए और जो इंटरनेशनल नॉर्म्स हैं उसको फॉलो करने की कोशिश करनी चाहिए। बेसिकली अब आप यूं समझो कि United Nations के द्वारा जो भी कदम लिया जा रहा है वो कुछ भी कारगर साबित नहीं हो रहा है। मतलब इतने वर्षों से United Nations ने इंटरवीन करने की कोशिश की, कई सारी चीजें हुई, लेकिन पीस एज सच हमें अभी तक देखने को वहां पर नहीं मिला है। और इसीलिए आप देखोगे तो बहुत सारे जो मुस्लिम मेजॉरिटी कंट्रीज हैं उनके द्वारा प्रोटेस्ट किया जा रहा है, चाहे इसराइल हो, सऊदी अरब हो। और यहां पर भी आप देखेंगे सऊदी एनवॉय के द्वारा यहां पर बोला गया कि United Nation must shoulder responsibility to resolve this particular conflict. यहां पर United Nations को स्टेप इन करना पड़ेगा। अब यहां पर किस तरह की बात कही जा रही है, क्या यहां पर पीस कीपिंग फोर्स भेजने की बात कही जा रही है, तो समय बताएगा। लेकिन यहां पर अभी सबके द्वारा रिक्वेस्ट किया जा रहा है कि एटलीस्ट इसको तुरंत रोका जाए, अदरवाइज ये और ज्यादा ब्लोन अप हो सकता है। लेकिन अब हम अपने वीडियो में यहां पर थोड़ा एनालिसिस पर आते हैं। Palestine और जो United Nations के अंदर पूरा मुद्दा है, इसमें अगर आप देखोगे तो बहुत लंबे समय से डिबेट चलता आ रहा है, कई सारे रेजोल्यूशंस लाए हैं। इनफैक्ट 1948 से जब से इसराइल गठन हुआ है आप देखोगे तो 79 रेजोल्यूशंस लाए जा चुके हैं सिक्योरिटी काउंसिल के द्वारा। मैं सिक्योरिटी काउंसिल की बात कर रहा हूं जिसमें 15 मेंबर्स होते हैं, उनके द्वारा एटलीस्ट 79 रेजोल्यूशंस इतनी बार लाए गए हैं। उसीलिए मैं आपसे कह रहा हूं कि ये सब लाने का अभी तक एज सच कोई पीसफुल निर्णय यहां पर सामने निकलकर नहीं आ रहा है। और यहां पर एक जो सबसे इंपॉर्टेंट रेजोल्यूशन जो स्टार्टिंग में आया था, मैं आपको बताता हूं, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ नवंबर 1947 को यहां पर यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने एक रेजोल्यूशन लाया था जहां पर एक प्लान को प्रपोज किया था। मतलब जो Palestine है वो कैसा होगा, कैसा दिखेगा, उसका एक प्लान लेकर आया था। मैं आपको इस मैप में दिखाता हूं। जो पहला वाला मैप है आप यहां पर देखिए, ये आपको इसराइल दिख रहा होगा, राइट, पूरा यहां पर ये जो ग्रे कलर में है, ये आपका इसराइल है। और ये United Nations के द्वारा प्लान लाया गया था कि जो palestine है वो उसके पास ये हिस्सा हो जाना चाहिए, हो जाना चाहिए। टू स्टेट थियरी बेसिकली यहाँ पर gaza पट्टी भी आपको दिख रही होगी, राइट, ये पहले बड़ा हुआ करता था। तो ये वाला प्लान लाया गया था। और उस समय अगर मैं आपको सिचुएशन बताऊं तो जो ज्यादातर जूइश पॉपुलेशन थी वो इससे एग्री कर रही थी। उनका कहना था कि चलो ठीक है, अगर हमें इतना लैंड मिल जाता है, क्योंकि ये लैंड भी आप याद रखिएगा ब्रिटिशर्स के द्वारा फाइनली हैंडओवर किया गया था। तो यहां पर उनका कहना था कि चलो हम बहुत समय से मांग कर रहे थे कि हमारे पास भी लैंड होना चाहिए जूइश पॉपुलेशन के पास, तो वो लोग ज्यादातर लोग कह रहे थे ठीक है। लेकिन प्रॉब्लम क्या आ रही थी, जो अरब देश हैं, ज्यादातर अरब देश इससे खुश नहीं थे। अरब देश इस चीज को एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे थे कि यहां पर ये अलग से इसराइल को लैंड दिया जा रहा है। इसीलिए आप सेकंड इमेज में देखो, यहां पर अरब देशों के द्वारा काफी बड़ी मात्रा में, इधर से आप देखोगे इजिप्ट हो गया, सऊदी अरब, बहुत हर तरफ से आप देखिए ऊपर से लेकर इधर चारों तरफ से आपको यहां पर अटैक किया गया बेसिकली। और पूरा अटैक में आप देखोगे जो इसराइल है वो जून टू थाउजेंड, जून 1948 के महीने में बहुत ही छोटा सा सिकुड़ कर रह गया था। लेकिन फिर यहां पर इसराइल हरकत में आता और अब आप देखिए वापस से इसराइल ने सभी अरब देशों को एक तरह से हरा दिया था, आप कह सकते हो, क्योंकि क्लियरली आपको देखने को मिलेगा कि जस्ट जून 1948 में यहां पर अरब देशों ने अटैक किया और फिर जस्ट एक महीने के अंदर इसराइल ने सभी को यहां से हटा दिया था और एक तरह से पूरा कैप्चर कर लिया। मतलब जो प्लान में प्रपोज किया गया था 1947 वाला जो प्लान आप देख रहे हो यहां पर, इसमें जो प्रपोज किया गया था कि इसराइल को इतना लैंड मिलना चाहिए, उससे कहीं ज्यादा लैंड जो है वो अब इसराइल के पास में आ गया। और 1948 से लेकर 1967 तक आप देख सकते हो ये पूरा आपको सिनेरियो देखने को मिलेगा। ये थर्ड वाला, पहला दूसरा भूल जाओ, और ये थर्ड वाला जो पिक्चर है आपको देखने को मिलेगा, ऐसा सिनेरियो था। लेकिन 1967 में एक और वॉर होता है, सिक्स डे वॉर, और यहां पर अब आपको देखने को मिलेगा कि अभी प्रेजेंट में जो सिचुएशन है, जो, जो हम कहते हैं ना वेस्ट बैंक, वेस्ट बैंक क्यों कहते हैं, यहां पर जॉर्डन रिवर है उसके वेस्टर्न साइड में है, इसलिए वेस्ट बैंक कहते हैं। तो ये जो वेस्ट बैंक है जहां पर पैलेस्टीनियन पॉपुलेशन रहती है वो बहुत ही सिकुड़ कर रह गई है, बहुत ही छोटा पॉपुलेशन यहां पर हो गया है। और यहां पर आपको gaza स्ट्रिप देखने को मिलेगा। मतलब कि कहने का बेसिक मतलब है कि 1947-48 में जो प्लान लाया गया था United Nations के द्वारा, उससे काफी हद तक यहां पर जो लैंड है इस समय इसराइल के पास है और palestine के पास जो लैंड मिल सकता था वो यहां पर उतना अब उसके पास नहीं है। इनफैक्ट जो jerusalem है वो भी ईस्टर्न वाला जो jerusalem है वो भी 1967 के वॉर में जो है लूज कर गया। तो इससे कंक्लूजन यही निकलता है कि United Nations के द्वारा अभी तक जो भी स्टेप लिए गए हैं वो सक्सेसफुल नहीं रहे हैं। जहां तक बात है कि क्या palestine को रिकॉग्निशन दिया जाता है, कितने देश यहां पर रिकॉग्नाइज करते हैं कि palestine एक कंट्री है, एक स्टेट है, तो ये भी मैं आपको बता दूं 2011 में, वैसे तो मामला काफी समय से, लेकिन कट शॉर्ट करते हुए ट्वेंटी, ट्वेंटी थर्ड सितंबर 2011 में जो palestine के प्रेसिडेंट हैं मोहम्मद अब्बास, उन्होंने मेंबरशिप के लिए सबमिट किया कि हम भी चाहते हैं कि United Nations में उनका भी मेंबरशिप हो, मतलब अभी 193 है तो 194 हो जाए, लेकिन आ, उसको उतना एक्सेप्ट नहीं किया गया। बट स्टिल 2012 में जनरल असेंबली ने यहाँ पर नॉन मेंबर के तौर पर उनको अपना लिया, मतलब कि वो बैठ तो सकता है United Nations के अंदर, लेकिन एज अ मेंबर नहीं बैठेगा, नॉन मेंबर के तौर पर बनेगा। और फिर विद इन वन मंथ के बाद यहाँ पर एक और डिसीजन लिया गया कि जो स्टेट ऑफ Palestine है इस पर्टिकुलर शब्द का इस्तेमाल किया जाएगा यूएन के ऑफिशियल डॉक्यूमेंट में। तो चीजें करने की कोशिश की गई, लेकिन स्टिल यहां पर आप कह सकते हो कि जो Palestine है उसको एज अ देश का कोई दर्जा नहीं मिला हुआ है। और यहां पर कितने देश इसको रिकॉग्नाइज करते हैं, तो इस समय 193 मेंबर्स हैं United Nations के अंदर, उसमें से 138 कंट्रीज, जी हां 71% कंट्रीज जो है वो रिकॉग्नाइज करते हैं कि Palestine एक अलग देश है, और भारत भी रिकॉग्नाइज करता है। भारत ने भी 1988 में इसको रिकॉग्निशन दे दिया था। और यहां पर भी आप मैप में अच्छे से देख पाएंगे, ज्यादातर Asian country, South East Asia आप देखोगे, और ज्यादातर अफ्रीकन कंट्रीज हो गए, लैटिन अमेरिका, आपका जो साउथ अमेरिका हो गया, हर जगह आपको ये रिकॉग्नाइज करते हैं। लेकिन जो आपका यूरोप है और जो नॉर्थ अमेरिका है वो अभी भी इसको रिकॉग्नाइज नहीं करता है। तो I hope कि यहां पर आपको काफी कुछ इससे जानने को मिला होगा। और लेट्स सी कि क्या होता है आगे चलकर, क्या यूएन के द्वारा और कुछ इंटरवेंशंस किया जाता है, लेकिन एटलीस्ट अभी के लिए तो आप कह सकते हो एक पूरे वॉर के तरह से माहौल वहां पर बन रखा है। और जाने से पहले यहां पर अब आपको यह समझ में आ गया होगा कि जो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, how did the Arab community respond, जब यूएन का पार्टीशन प्लान आया था तो जो अरब कम्युनिटी है उसने किस तरह रिएक्ट किया था, they rejected and attacked Israel. ठीक है, ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। और फिर एक ही महीने के बाद Israel ने अटैक कर दिया था अरब कम्युनिटीज के ऊपर। जाने से पहले मैं आपके लिए एक और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन लेकर आया हूं, Holocaust. Holocaust I am sure आपको पता होगा, सेकेंड वर्ल्ड वॉर के समय जो नाजी पॉपुलेशन है जर्मनी के अंदर, हिटलर बेसिकली, पूरे सबको तो एक साथ लेना सही नहीं होगा, लेकिन हाँ हिटलर जो है नाजी, उन्होंने यहां पर जूइश पॉपुलेशंस को बहुत ज्यादा, बहुत बुरी तरह से यहां पर मारा था, उसी को होलोकॉस्ट कहते हैं। तो उसके बाद से क्या आप मुझे बता सकते हो कि सबसे बड़ी पॉपुलेशन जूइश की वो कहां पर आपको मिलेगी, कौन से दो देश के अंदर आपको मिलेगी? इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो आपको मिलेगा ही। अ, अगर आप वहां पर नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेस करना चाहते हैं, study I Q ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.